तारे लोग नहीं जानते कि यमराज जी का दूसरा नाम दरमराज जी भी है इसके बारे में आज आपको मैं चानकरी दूँगा हिंदू दरम सास्त्रों में यम को मिट्चु का देवता माना जाता है यम लोग के राजा होने के कारण ये यमराज भी कहलाते हैं यम सूरिय देव के पुत्र है और उनकी माता का नाम संग्या है उनका वहान बेसा है और संदेश वहक पक्सी, कबूतर, उल्लू और कवा भी माना जाता है उनका हतियार गदा है दरमराज अपने हाथ में काल सुत्र या काल पास रखते है जिससे मैं किसी भी जीवित प्राणी के प्राण निकाल सकते हैं कहा तो ये भी जाता है कि जब जीवित प्राणी का संसार में काम पूरा हो जाता है तो उसके सरीर से यम्राज अपने काल पास से उसके प्राण निकाल लेते हैं ताकि प्राणी फिर से नया जीवन वर नया सरीर धारन कर सके यम्पुरी में यम्र विचार विमस करते हैं। दरहम्राज अपने सिंगासन पे बेटकर विचार बवन में मरने वालों की आत्माओं को एक-एक करके बुलाते हैं। चित्रगुप्ट जी से उनके भई खाते खुलवाकर लेखा जोखा पूछते हैं। और उनको उनके पापों को या उनके पुन्ने के अनुसार उनको सजा देते हैं। उनके कर्मों को धान में रखकर यम्राज अपना पेसला देते हैं। धरहम्राज जी की कई पत्निया थी लेकिन उनमें से सुसिला, विजिया, हैमनाल अधिक जानी जाती हैं। उनके कई पुत्र हैं उनमें से धरमराज यूजिस्टर को तो आप सब MORE जानते हैं न्याय के पक्स में पेसला देने के कारण ही यम्राज और यूजिस्टर धरमराज के नाम से भी जाने जाते हैं तो दोस्तों केसी लगी आपको हमारी दी गई जन करी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग कहानी जानने के लिए आप हमेरे चैनल को सस्क्राइब करिए धन्यवाद